Hi winners, I hope you all are well. This side Rajeev Anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, crypto का रास्ता। विनर्स, आज का दिन crypto मार्केट में xen Crypto के लिए सबसे यादगार दिन है। सबसे पहले आपको बता देता हूं, अगर आप लोग xen Crypto कॉइन को बाय करना चाहते हैं तो Sun Crypto Indian exchange best option है। अभी आप जा सकते हैं Sun Crypto. अगर अभी तक आप लोगों ने यूज ही करना शुरू नहीं किया, आप Sun Crypto को यूज कर सकते हैं और मेरा referral code है 191312, उसे भी यूज कर सकते हैं। दूसरा, आज है 30th दिसंबर 2022। xen Crypto के लिए ये दिन इंपॉर्टेंट क्यों है, आज की रात इंपॉर्टेंट क्यों है, specially for Indian community, for Zen. Exactly Zen project 8 अक्टूबर 2022 को स्टार्ट हुआ था। जिस दिन से xen प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ था, एक कंप्लीट minting बेस्ड प्रोजेक्ट जहां पर बिल्कुल जीरो सप्लाई थी। अचानक से एक ही दिन के अंदर 3, 4, 10, 20, 50 वॉलेट जब स्टार्ट हुए xen की minting करने के लिए, तो उस टाइम पर सप्लाई बहुत कम थी और इसका पोटेंशियल बहुत ज्यादा था, because जो इसके फाउंडर हैं वो कहीं ना कहीं पर गूगल के स्टार्टिंग बैकएंड आर्किटेक्ट रहे हैं। उन्हें नेटवर्क की, इकोसिस्टम की, या फिर आप बोले एक स्ट्रक्चर की, आर्किटेक्चर की काफी अच्छी नॉलेज थी। एक वो नाम, एक व्हाइट पेपर में जो प्रोजेक्ट प्लान था और जिस हिसाब से जीरो minting से स्टार्ट हुआ था और एकदम से 2 या 3 दिन में थोड़ी बहुत सप्लाई आई, तो इसका अभी तक का ऑल टाइम हाई जो है वो मोर देन 300 रुपीज चला गया। लेकिन अचानक से 2 या 3 दिन में, यानी कि अगर मैं बात करूं 14 या 15 अक्टूबर 2022 तक, यानी कि एक हफ्ते के अंदर वो प्राइस बिल्कुल डाउन होके आज आईएनआर में डॉट के बाद ट्रिपल जीरो में है। अगर आप लोग यूएसडीटी की टर्म में देखें तो डॉट के बाद 5 टाइम्स जीरो में है। करंट प्राइस यूएसडीटी में डॉट के बाद 5 टाइम्स जीरो, डबल फाइव सेवन एट सीरीज का चल रहा है। इसी अकॉर्डिंगली आप लोग आईएनआर में भी कैलकुलेट कर सकते हैं। अब एग्जैक्टली ऐसा क्यों हुआ? minting से सप्लाई बढ़ती है, आप सब लोग जानते हैं। जैसी सप्लाई बढ़ी तो अचानक से जो प्राइस थी थ्री हंड्रेड रुपीज तक गया था वो एकदम से डाउन आया। अब लोगों को लगा कि ये एक minting बेस्ड प्रोजेक्ट है, अब इसकी वैल्यू कभी नहीं बढ़ेगी। लेकिन xen Crypto ने अपना एक और नई यूटिलिटी को ऐड ऑन किया और वो है xen torrent. अब उस यूटिलिटी से बेसिकली आज रात को होने क्या जा रहा है, according to Pacific Standard Time 2 PM, अगर मैं इंडियन टाइम की बात करूं तो आज रात को लगभग अगर मैं बोलूं तो 7 से 8 घंटे का टाइम अभी है, जब ये वीडियो मैं बना रहा हूं अप्रॉक्स, अ, 7 बजे के आसपास। ओके, तो बेसिकली आज एग्जैक्टली होने क्या वाला है, minting से ये जो सप्लाई एकदम से बड़ी है xen Crypto की, आज उस पर्टिकुलर टोकन की बर्निंग होनी है। वो कैसे होनी है?
xen ने अपने पोटेंशियल के अंदर एक नया प्रोजेक्ट, एक नई यूटिलिटी ऐड की, XC NFT, या आप इसको बोले xen torrent. ओके, अब एग्जैक्टली इस एनएफटी को मिंट करने के लिए वी हैव टू बर्न या we have to pay xen token. और पहली जो सीरीज है दोस्तों वो है बेसिकली xen की एक्स यूनिकॉर्न सीरीज। आज रात को 100 एक्स यूनिकॉर्न सीरीज एनएफटीज को मिंट किया जाएगा और एक एनएफटी को मिंट करने का जो कॉस्ट है, जितने नंबर ऑफ टोकन लगने हैं xen के, वो है 10 बिलियंस। 100 एनएफटीज है जो मिंट होंगी। अकॉर्डिंग टू द फाउंडर वो बोलते हैं कि उन्हें उम्मीद है कि 24 आवर्स लगेंगे 100 एनएफटीज को मिंट करने में, लेकिन शायद मुझे ऐसा लग रहा है कि 24 आवर्स बहुत ज्यादा उन्होंने बोल दिए। It takes only 1 hour. 100 NFTs को, एक्स यूनिकॉर्न एनएफटीज को, जो 10 बिलियन के एनएफटीज, 10 बिलियन xen टोकन बर्न करके एक एनएफटी मिलने वाली है, with in a 1 hour burn होगी। मैंने भी ट्राई किया, लेकिन आपको एक चीज ध्यान रखनी है, जब आप लोग एनएफटी को बर्न करोगे, स्पेशली एक सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है, अगर आप लोगों ने इथेरियम नेटवर्क को यूज करके xen की minting की होगी तो आप लोग उसको बर्न कर सकते हो। इथेरियम नेटवर्क के अलावा अभी तक किसी और नेटवर्क का अपडेट नहीं है, चाहे बाइनेंस है, चाहे पॉलीगॉन है, चाहे, अ, डोज चेन है, चाहे ओकेसी है, जितनी भी नंबर ऑफ ब्लॉकचेन, 10 ब्लॉकचेन है जिससे minting हो रही है। तो अभी इथेरियम मेन नेट पर यह minting होनी है। अब ये minting जो है, जब ये minting होगी, एक्सी एनएफटी जो होगा, एनएफटी जो मिंट किया जाएगा, तो उससे टोकन बर्न होंगे। और टोकन बर्न से एग्जैक्टली क्या इंपैक्ट होगा, जो सप्लाई इस टाइम पर 15.5 ट्रिलियन ऑफ xen की जा चुकी है, वो रिड्यूस होकर 2.5 ट्रिलियन रहने वाली है। ये टोटल नहीं है, इसके अलावा अभी और बहुत सारी एनएफटीज है। आने वाले 7-8 महीने में या 6 महीने में, या हो सकता है उससे कम है, ये एग्जैक्ट अभी इंफॉर्मेशन नहीं है, ये मैं सिर्फ अपनी पर्सनल आपको बता रहा हूं। आने वाले 5-6 महीने 7 महीने में हो सकता है टोटल 10,000 पहले एनएफटीज को मिंट किया जाएगा। उसमें पहले 100, फिर 900, फिर 2000, फिर 3000, फिर 4000, तो ऐसे टोटल 10,000 बनती है। हर एनएफटी को मिंट करने की एक प्रॉपर xen टोकन रखा गया है। लेकिन उसके साथ साथ सबसे इंपॉर्टेंट जो मेजर फैक्टर है वो ये है, जो आज मैंने प्रैक्टिकल लाइव करके देखा अपने crypto marg यूट्यूब चैनल पे, हो सकता है आप भी उस वीडियो में लाइव जुड़े हो और आपने भी वो देखा हो, अगर नहीं देखा तो वो समझिए। जब एग्जैक्टली मैं एनएफटी को मिंट करने गया तो वहां पर मिंट करते टाइम पर इथेरियम नेटवर्क के अंदर, इथेरियम मेन नेट के अंदर we have to pay the gas fee also. मतलब जब आप लोग एनएफटी को मिंट करेंगे तो आपको बहुत गैस फी भी पे करनी होगी। मैंने सिंपली क्या किया, तीन कैटेगरीज हैं, आप लोग भी जानते हैं। एक है रेयर एनएफटीज, जिसको आप एपेक्स एनएफटीज बोल सकते हैं, जिसमें से आज 100 एनएफटी को बर्न किया जाएगा।
मिंट किया जाएगा सॉरी, उससे जेन टोकन बर्न होंगे जिससे सप्लाई रिड्यूस होगी। दूसरी जो कैटेगरी है वो है लिमिटेड कैटेगरी। जो तीसरी कैटेगरी है वो है कॉमन कैटेगरी। अब जो एपेक्स कैटेगरी है जो आज रात से स्टार्ट हो रही है उसमें टेन थाउजेंड एनएफटी है, लेकिन पहले हंड्रेड एनएफटी से स्टार्ट किया जा रहा है और ten ten billions of Zen token लगेंगे। सो उसमें गैस भी, भी बहुत ज्यादा लगेगी। उसके बाद जो दूसरी सीरीज है वो लिमिटेड, तीसरी जो है वो कॉमन, उसके अंदर भी सेवन क्लासेस है। अब हर एनएफटी को बर्न करने के लिए, हर एनएफटी को सॉरी मिंट करने के लिए we have to burn एक जेन टोकन। मतलब एक ऐसा प्रोजेक्ट जो minting से सप्लाई बढ़ा रहा था, एनएफटी मिंट करने के लिए अब वही सप्लाई रिड्यूस होगी। एक एज्यूम ऐसा किया जा रहा है कि पता नहीं आज रात को जेन टोकन जब फाइनली एक कंप्लीट अपना बर्निंग इवेंट करेगा, minting इवेंट करेगा, जिससे जेन टोकन बर्न होंगे, इसलिए मैं बर्न इवेंट बोल रहा हूं, तो उससे जेन का प्राइस बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लेवल पर इंक्रीज हो सकता है। वो तो शायद टाइम ही बताएगा, लेकिन इस टाइम पर जो एग्जैक्टली लोगों के रिव्यू आ रहे हैं, यूएसडी में लोग सोच रहे हैं कि डॉट के बाद ट्रिपल जीरो में सिक्स तक जा सकता है, अभी फाइव जीरो में है। अभी जो दोपहर को मैंने वीडियो लाइव की crypto marg पे, उसमें मैंने भी ये प्रिडिक्ट किया कि कम से कम दो जीरो मुझे लगता है आईएनआर में किल कर पाएगा। यूएसडी में आईएनआर में डॉट के बाद फाइव जीरो में है, आईएनआर में डॉट के बाद थ्री जीरो में है। तो यानी कि यूएसडी में अगर वो टू जीरो किल करके थ्री जीरो तक पहुंचता है, फाइव या सिक्स तक, तो वो आईएनआर में सिंगल जीरो तक पहुंचने के चांस बन सकते हैं। तो अगर आप लोगों ने xen crypto को बाय किया है तो आज रात को मेरे हिसाब से आपको प्रॉफिट निकालने का भी अच्छा मौका मिल सकता है, क्योंकि उसके बाद अचानक से जब ये मिंट हो जाएंगे हंड्रेड एनएफटीज, उसके बाद हमें वेट करना है नेक्स्ट नाइन हंड्रेड एनएफटी के स्केल का, नेक्स्ट नाइन, नाइन हंड्रेड जो एनएफटी का टाइम आएगा। लेकिन वो टाइम पंद्रह दिन में आए, बीस दिन में आए, या एक हफ्ते में आए, एक महीने में आए, वो टाइम टू टाइम हमें क्लियर होगा। लेकिन एक इंपैक्ट जो है, जब सप्लाई रिड्यूस होती है तो आप लोग जानते हो प्राइस बढ़ता है। अब वो किस लेवल तक बढ़ेगा वो आज रात को हमें देखना है। एक उम्मीद है कि इस टाइम पर अगर यूएसडीटी में फाइव जीरो पे है डॉट के बाद तो थ्री जीरो, आईएनआर में अगर थ्री जीरो पे है तो वो वन जीरो तक एटलीस्ट आ सकता है। यानी कि दोनों केसेस में, चाहे यूएसडी है चाहे आईएनआर है, आप जिस भी केसेस में प्राइस देखते हो, चाहे यूएसडीटी में चाहे आईएनआर में, दोनों केसेस में दो जीरो किल करने का ऑप्शन है। अभी इससे ज्यादा प्राइस क्यों नहीं प्रेडिक्ट किया जा रहा? रीजन is total जो कलेक्शन है एपेक्स रेयर एनएफटीज की वो टेन थाउजेंड है और अभी सिर्फ हंड्रेड एनएफटीज को मिंट किया जाएगा। हालांकि हंड्रेड एनएफटीज को मिंट करने का पर टो, पर जो मतलब एनएफटी मिंट करने का जो जेन टोकन है वो टेन बिलियन है। तो एक मैक्सिमम लेवल पर डेफिनेटली आज सप्लाई बर्न होनी है और उसी बर्निंग का जो मेजर रोल आज परफॉर्म किया जाएगा वो होगा जेन का प्राइस। अभी भी अगर आप देखें तो लास्ट 24 our में जिस टाइम मैं ये वीडियो बना रहा हूं वो अप्रोक्स 25% एक बार दोबारा से बुलिश रिकवरी आ चुकी है 57 की सीरीज तक। तो यूएसडीटी में आईएनआर में, सॉरी यूएसडीटी में डॉट के बाद फाइव जीरो के बाद 57 की सीरीज है। और अगर मैं अभी यहां पर आईएनआर में प्राइस चेक करूं आपके सामने ही, तो आईएनआर में ये प्राइस 47 की सीरीज पर आ चुका है, 47 आईएनआर में डॉट के बाद ट्रिपल जीरो में 47.11 इस टाइम पर प्राइस चल रहा है। लास्ट 24 में 25% की। ये तो एक ट्रेडिंग का बेस है, लेकिन अभी एग्जैक्टली सप्लाई बर्न होना स्टार्ट नहीं हुआ है। मिंट होनी क्योंकि एनएफटी स्टार्ट नहीं हुई है, वो Pacific Standard Time के अकॉर्डिंग आज 2 बजे का टाइम है। So we are hoping for the best, best price of Zen. और एक ऐसा लग रहा है कि एग्जैक्टली डिसेंट्रलाइज वर्ल्ड में crypto में एक जेन्युइन इवेंट होने जा रहा है फॉर ऑल। जिन लोगों ने बाय करके रखा है उनको हो सकता है सेल करने का ऑप्शन मिले, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, सेलर होने चाहिए। वो भी डेफिनेटली होते हैं क्योंकि कई लोग, अ, जो स्पेशली ट्रेडिंग माइंड के होते हैं वो छोटे-छोटे अमाउंट से अपने प्रॉफिट को बुक करते हैं। तो आपके पास सेलर्स भी होंगे एंड बायर्स तो आप लोग खुद ही हो, जिन लोगों ने आज बाय करने का प्लान बना रखा है या प्लान बाय ऑलरेडी कर रखा है, सॉरी सेल करने का प्लान बना रखा है, तो do have a look in next 6 to 7 hours. ये प्रॉपर जब इवेंट होगा minting का, उसके बाद एग्जैक्टली क्या प्राइस पर इंपैक्ट आने वाला है वही आपको नेक्स्ट 5 टू 7 आवर में कंफर्म होगा। बहुत ही जल्दी xen Crypto का नया अपडेट लेके Crypto Marg यूट्यूब चैनल पर आपके सामने आ जाऊंगा। तब तक अगर नहीं बाय किया या नहीं ज्वाइन की Sun Crypto, please do join. 191312 is my referral code and do wait, क्योंकि we are eagerly waiting for Zen NFT minting, और you can say xen torrent का V3.0. So this is the overall latest update, but please keep it in mind you are in the highly volatile market. So if you want to buy, if you want to start, if you want to invest in crypto, please do your own research first. Thank you so much for watching this video and please do subscribe Crypto Marg YouTube channel for more updates. Thank you so much.